Guys welcome to my S Y Education for mission channel में आपका स्वागत है गाइस। तो यहाँ पर हम लेकर के प्रेजेंट हैं William Shakespeare के बारे में। हमारा अभी टॉपिक चल रहा है, जब तक क्लियर नहीं होगा तब तक अभी इसे ही इनको हम क्लियर करेंगे। फिर इसके बाद हमारा मिल्टन है, ग्लैसवर्थी है, वर्ड्सवर्थ है, तो उनको भी करना है, बट पूरा एक टॉपिक का निचोड़ करते हुए चलना है। अभी तो इनके सारे वर्क पे वीडियो बनाना है, करेक्टर जैसे होता है जूलियस सीजर है, ट्वेल्थ नाइट हेमलेट है, रिवेंज उसमें हुआ है तो उसके पात्र कौन है और सबसे बड़ा रोल किसका होता है, सब कुछ इंक्लूड करने वाली हूँ गाइज। यदि मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट करके ज़रूर जाना। तो I hope कि आपको ज़रूर मेरे कंटेंट अच्छे लगते होंगे। तो यहाँ पे हम बताने वाले हैं किसके बारे में गाइज, William Shakespeare के बारे में, ठीक है। बट एब्सोल्युटली आपको इतना तो नॉलेज होना चाहिए कि शेक्सपियर का वर्थ कब हुआ था, कहाँ पर हुआ था, डेथ कहाँ पर हुआ था, कब हुआ था, इनके जो है वेबटाइज कब हुआ था, ठीक है। सबके बारे में नॉलेज आपके एकदम माइंड पे होना चाहिए यदि टीजीटी PGT की आप तैयारी कर रहे हैं तो। सबसे पहले वर्ण के बारे में जानेंगे कि वर्ण प्लेस कहाँ पर था, तो स्टैंडफोर्ड अपान एवन था, ठीक है। और स्मॉल टाउन इनका था साउथ वे, साउथ वेस्टर्न इंग्लैंड था। और इनके जन्म का जो है डेट क्या था कि date twenty three April fifteen hundred sixty four years थे। After three days his baptise William Shakespeare place Holy Trinity Parish Church में हुआ था, ठीक है। तो इनके वेबटाइज का date twenty six April fifteen hundred sixty four को हुआ था, ठीक वर्थ के थ्री डेज आफ्टर में किया गया था। तो ये रहा। और बट आज की हम टॉपिक लेकर के आए हैं कि William Shakespeare के फोर ग्रेट tragedies क्या हैं। तो पहले नंबर पे Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth, यही फोर ग्रेट ट्रेजेडी हैं इनके। और सीक्वेंस करने के लिए जब कहा जाता है तो कंफ्यूज और मिस्टेक हो जाता है, तो आप इसे सीक्वेंस भी कर सकते। सबसे पहले ये रिवेंज इसमें हैमलेट में हुआ था तो हैमलेट है, और इसके बाद अथेलो, किंग लेयर, मैकबेथ सबके जुबान पे हैं कि ये शेक्सपियर के जो है और फोर ग्रेट ट्रेजेडी हैं, ठीक। अब इसमें फोर ग्रेट ट्रेजेडी के देखेंगे। सबसे पहले हैमलेट का जो एडिट बाई किसके द्वारा किया गया था, तो साइलोवन वर्नेट के द्वारा किया गया था। अथेलो का एडिट एडिटर इसके कौन है, वाई एलेविन कॉर्नेन है, ठीक है। नेक्स्ट है किंग लेयर के देखेंगे रशेल फ्रास्टर है, और मैकबेथ के वही पहले के जो किए थे हैमलेट के। तो I hope कि इतना तो आपको नॉलेज होना चाहिए। आज छोटी सी टॉपिक हम लेकर के प्रेजेंट थे क्योंकि हैमलेट पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन किए जाते हैं। अभी इसके पहले जो है प्रीवियस ईयर्स में एग्ज़ाम हुए थे तो उसमें भी ये फोर ग्रेट ट्रेजेडी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे गाइस, तो हमने सोचा कि इसको भी आपका क्लियर ही करवा देते हैं। बार बार William Shakespeare से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हम एकदम उसकी उनकी जो है रचनाएं हैं उस पर भी फोकस करेंगे अधिकांश करके William Shakespeare के, ठीक है आपका, ताकि क्लियर हो जाए तो कहीं से क्वेश्चन फंसने ना पाए, मिस ना हो जाए, ठीक। Thanks for watching, God bless you.